Hello everyone, welcome back once again. So आज के वीडियो में हम करेंगे एक furniture. So how to make a open drawer. So drawer जब बनाते हैं वैसे नॉर्मली आप इजीली बना सकते हो, तो मैं इसमें two point perspective यूज़ करके करूँगा। तो सबसे पहले हमें draw करना है एक आई लेवल। सो जैसे हम देख सकते हो ये मेरा आई लेवल है अगेन, तो उसमें टू पॉइंट्स हम मार्क करेंगे फर्स्ट। सो जैसे आप देख सकते हो एक मेरा पॉइंट वैनिशिंग पॉइंट वन और ये रहा वैनिशिंग पॉइंट टू। सो कभी कभी क्या होता है एक्चुअली, uh, मैं जब draw करता हूँ तो उसमें पॉइंट्स विजिबल नहीं होता, तो ध्यान दे कि हमेशा उसमें कुछ ना कुछ वैनिशिंग पॉइंट होगा। तो बाई चांस कभी कभी पेज से, uh, ऐसा एक दो वीडियो में हुआ है वैसे, तो बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उसमें कुछ कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं, बस आप गेस करिए सब लाइंस कहाँ पे मर्ज हो रहा है। तो सबसे पहले जब draw करेंगे हम तो पहले हाइट से डिफाइन करेंगे कि ऑब्जेक्ट का जो हाइट है वो कितना है। सो आप अगेन अपने अकॉर्डिंग रिड्यूस कर सकते हो, इंक्रीज साइज और एनलार्ज भी कर सकते हो। सो, सबसे पहले ये जो you know जो विड्थ है product का, तो मैं राइट साइड पॉइंट से ले रहा हूँ और जो डेप्थ लूँगा वो लेफ्ट साइड पॉइंट से लूँगा, ठीक है। जो जो एक्स्ट्रा लाइन है हमें इरेज कर देना है। तो ये एक two point perspective व्यू है, तो आप चाहो तो इसको वन पॉइंट perspective से बना सकते हो, अगेन आइसोमेट्रिक व्यू से भी बना सकते हो, ये कम्प्लीटली आपके ऊपर है। सो यहाँ पे रहा हमारा डेप्थ। सो बाकी क्योंकि हमारा आई लेवल के बिलो हमारा product है तो हमें उसका टॉप विजिबल होगा, तो हम इसे उसका क्रॉस ऐसे ज्वाइन कर ले तो उसको आराम से आप उसको, जैसे ये देखिए पॉइंट से जा रहा है, तो अभी मैं इसको ऑपोजिट कनेक्ट कर लूँगा, तो ये लाइन लेफ्ट को राइट से एंड राइट को लेफ्ट से। सो, बहुत इजी है, बस आपको फॉलो करना है गाइडलाइंस, बहुत इंपॉर्टेंट है वो। सो, यहाँ पे देख, मैं देख सकते हो कि अब मैं पॉइंट को क्रॉस कनेक्शन कर रहा हूँ, तो इस पॉइंट से राइट साइड। सो हमारा पूरा ज्वाइन करने की नीड नहीं है, आप करना तो कर सकते हो, पर लाइट लाइट draw करें तो आपको पता चल जाएगा सारे जो पॉइंट्स लाइंस आ रहे हैं वो हमारे, एक तो वर्टिकल लाइन जो है वो हमारा पैरेलल है और बाकी जो पॉइंट्स हमारे जो विड्थ एंड डेप्थ है वो टू पॉइंट्स आ रहा है। सो अभी इसमें हम पार्टीशन दिखाएंगे जैसे Drawer के लिए और बाकी ऐसे कवर्ड के लिए, सपोज जैसे उसमें सेंटर you know bracket है, सपोज ओपन करने के लिए डोर्स हैं, तो उसमें हम नॉब्स वगैरह कुछ जो है डिटेलिंग वो दिखा देंगे। सो देखिए उस पर ऐसे सेंटर आप डिफाइन कर लोगे तो एग्जैक्ट क्या होगा उसमें आपको एग्जैक्ट उसका सेंटर मिल जाएगा, ठीक है। अब अदरवाइज आप क्या होगा जनरली आप ऐसे draw करोगे तो uh, हमेशा perspective में जो सामने वाला एरिया होगा वो थोड़ा बड़ा होगा और जो बैक साइड का जो प्रोपोर्शन होगा वो थोड़ा छोटा होगा। तो एग्जैक्ट you know centre मतलब perspective में फाइंड आउट करने के लिए हमेशा से टेक्निक का यूज़ करें तो आपको एग्जैक्ट सेंटर मिल जाएगा उसमें।
तो उसके बाद जैसे इसमें हम ड्रॉर्स बनाएंगे तो आप अगेन अपने अकॉर्डिंग टू थ्री अपने अकॉर्डिंग कुछ भी बना सकते हो। सो मैं थ्री बनाऊंगा, अगेन मैं दिखाऊंगा कि ओपन Drawer कैसे बनाता है। तो क्लोज वाला तो बहुत सिंपल है, आप जैसे मैंने draw कर दिया इट्स वेरी सिंपल हो गया, बस इसमें आप हैंडल बना दोगे या नॉब्स बना दोगे तो इट्स काइंड ऑफ कंप्लीट। बस अब बाकी डिटेलिंग अब draw करना है बस। बट इसमें जैसे मैं ओपन करके दिखाऊंगा, अगेन उसमें जो नॉब्स बनाऊंगा वो भी मैं सेंटर में अलाइन करूँगा। तो यहाँ पे जैसे क्रॉस किया तो मुझे अभी क्या होगा, उसमें एग्जैक्ट, अ, सेंटर मिल जाएगा मुझमें। तो उसी लाइन में तीनों जो यू नो, अ, कबर्ड के तीनों के Drawer है उसके नॉब्स या हैंडल्स का जो सेंटर होगा वो उसी लाइन पे आना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे आप छोटी छोटी चीज़ों का याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये जब draw करते हो product खास करके। तो अब इसमें हम draw करेंगे, अ, जो लेफ्ट साइड पॉइंट है उसका यू नो एक्सटेंड करेंगे तो ऐसे लगेगा कि ओपन Drawer बनाएंगे। बाकी हम कुछ लाइन्स ऐसे इरेज करना पड़ेगा बाद में। सो अगेन आप अपने अकॉर्डिंग, अ, थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हो, कम भी कर सकते हो। ज़्यादा कम करेंगे तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा कर ले तो आपको प्रॉपर दिखेगा कि वो ओपन हो रखा है, ठीक है। ये सब राइट साइड पॉइंट से और इस पॉइंट से भी आपको कनेक्ट करना है। तो ऐसे एक बॉक्स बन जाएगा अगेन आउटसाइड, तो उसको जो इसके अंदर जो एक्स्ट्रा जो लाइन्स है उसको आप इरेज कर लें, ठीक है। तो गाइडलाइंस draw करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बाई चांस इसको समझ नहीं आ रहा तो ये भी क्यूबॉइड्स हम ऐड के एक बाहर देखिए तो ओवरऑल जो पूरा यू नो, अ, कबर्ड है हमारा वो एक क्यूबॉइड है, उसके ऊपर मैं अगेन उसके ऊपर draw कर रहा हूँ और एक क्यूबॉइड, फिर उसमें डिटेलिंग दूंगा तो एक ऐसा लगेगा कि हमें वो ओपन हो रखा है हाफ। सो देखिए लाइंस बहुत ध्यान से draw करना है आपको। बाकी जो एक्स्ट्रा लाइन्स है आपको एक्स्ट्रा इरेज करें और जो डेप्थ जा रहा है वो कंटिन्यूस जाएगा, और जो फोर्थ कॉर्नर है वहाँ से, तो ये सब लाइन आपको एक्स्ट्रा जो लाइन है वो इरेज कर लें। सो कौन सा लाइन कब इरेज करना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उससे भी यू नो कभी-कभी गलत लाइंस इरेज कर लेते हैं, तो इसलिए एग्जैक्ट लाइंस जो है वो प्रॉपर इरेज करें। तो ये काइंड ऑफ जैसे देख सकते हो आप, मैंने थोड़ा ओपन किया, आप, आप चाहो तो थोड़ा सा और भी इंक्रीज कर सकते हो उसका जो लेंथ है, तो कबर्ड ऐसा लगे कि और ओपन हुआ रखा है। सो इधर आप जैसे भी मैं डिजिटल draw कर रहा हूँ तो आप मैनुअल जब draw कर रहे हो तो ध्यान रखना कि गाइडलाइन जो है, अ, जैसे आप बहुत लाइट पेंसिल से draw कर सकते हो, फिर जो डार्क पेंसिल यूज़ करके फाइनल जो हमारा product है उसको आप डार्क पेंसिल से थोड़ा जो लाइन्स हो डार्क कर सकते हो, तो आपका product ऑटोमेटिक जो गाइडलाइन सब वो अपने जगह नॉर्मल रहेगा, बट डार्क लाइन की वजह से आपका product जो फोकस जाएगा वो सीधा डार्क लाइन की तरफ जाएगा, तो product कंप्लीट विजिबल होगा। फिर अब इसमें क्या करेंगे, जैसे छोटे-छोटे लेग्स जनरली होते हैं वो ग्राउंड से थोड़ा ऊपर रख, क्योंकि यू नो, अ, कोई भी देखोगे आप ऐसे कबर्ड तो हमेशा छोटे-छोटे लेग्स, तो वो हम draw करेंगे।
और थिकनेस वगैरह ऐड कर लेंगे इसमें बोथ साइड से। सो, अभी अगेन उसका जो सेंटर है क्योंकि वो हमारा सेंटर चेंज हो गया जो हमारा product है आ, मतलब जो सेंटर कबर्ड है जो हम Drawer ओपन कर लिए तो उसका जो नॉब है वो अगेन उसको भी ऐसे क्रॉस करोगे तो आप सेंटर मिल जाएगा उसका प्रॉपर। ओके आप चाहो तो उसमें हैंडल्स वगैरह भी ऐड कर सकते हो। और जो थर्ड नो डोर Drawer का जो नॉब है वो हमें विजिबल नहीं होगा। तो सेम ऐसे ही आप जैसे ऑलरेडी उसमें भी हमारा सेंटर नो फाइंड आउट किया हुआ है हमने तो क्रॉस जब करोगे तो आपका लाइंस विजिबल होगा तो उसमें सेंटर में आप एग्जैक्ट क्या करो वहाँ पे नॉब बना लो। तो बहुत ईजी है अगेन सेम सर्कुलर और हैंडल जो भी आपका चाहिए। तो आराम से उसमें सर्कल्स छोटे छोटे बस साइज रिड्यूस हो जाएगा ऑटोमेटिक उसके हिसाब से फाइनल लाइंस। सो अभी छोटे छोटे जो उसमें है वो draw कर लेंगे लेग्स। और अगेन उसमें भी हमें थिकनेस और डेप्थ दोनों ऐड करना है। तो जैसे मैंने फर्स्ट का अभी डेप्थ ऐड नहीं किया, so same first thickness and उसके बाद ऑपोजिट साइड पॉइंट से डेप्थ आपको ऐड करना है।
सो, ऐसे ऑलमोस्ट आप चाहो तो और भी डिटेलिंग उसमें ऐड कर लो, चाहो ड्रॉर्स को, ड्रॉर्स का यू नो थोड़ा सा जो डिज़ाइन है उसको चेंज कर सकते हो। अलग अलग टाइप के ओपनिंग वो होते हैं, सॉकेट्स होते हैं बहुत सारी चीज़ों में, और साइड में चैनल्स भी होते हैं कभी-कभी। तो अगेन ये बेसिक्स है, अगेन इसको बेस करके आप और भी बहुत सारे टाइप के, जैसे मैं draw कर रहा हूँ हैंडल, तो इस टाइप के हैंडल्स भी आ जाएंगे उसमें। जैसे आप देख सकते हो कि थिकनेस वाइज आप ऐसे ऐड कर सकते हो, पॉइंट से वो भी आएगा। तो आप चाहो तो हैंड, ऐसे हैंडल्स ऐड कर सकते हो, चाहो तो जैसे मैंने नॉब ऐड किया तो उसके अकॉर्डिंग आप नॉब बना सकते हो। तो बहुत ईजी है, बस आपको फॉलो करना है। और आपका आई लेवल अगेन ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, पर ऊपर होगा तभी हमें टॉप दिखेगा, अदरवाइज हमें टॉप नहीं दिखेगा। तो ज़बरदस्ती अगर आपका आई लेवल ज़्यादा नो product के पास है तो ध्यान रखिए कि उसका जो हाइट है, जो टॉप है वो थोड़ा कम विजिबल होगा, जितना नीचे होगा product उतना ज़्यादा उसका टॉप विजिबल होगा। तो हाइट जो आई लेवल के अकॉर्डिंग टॉप कम और ज़्यादा हमें विजिबल होगा। उसके बाद आप थोड़ा सा चाहो तो हैचिंग कर सकते हो डेप्थ ऐड करने के लिए, it's completely up to you. So thank you so much for watching. ऐसे मैं और बहुत सारी चीज़ें छोटे छोटे यू नो वीडियो अपलोड करूँगा। So keep watching and do subscribe. Thank you so much.